आप सभी का स्वागत है English अधिकारी platform पर आज हम लोग मर्द्य प्रदेश में recently दिये गए सभी awards को एक वीडियो में wind up करेंगे और मैं आपको बता दूँ कि आप लोग बड़े-बड़े subject पढ़ते हो जिसमें महीनों लग जाते हैं कभी कबार और question जितने आते हैं और जितना हमने time दिया है उसमें कितना फर्क रहता है time बहुत जादे दिते हैं question कम आते हैं लेकिन इस particular वीडियो में इतने कम समय में बहुत high probability है कि minimum एक question तो हमारा फस ही जाए और दो number हमको मिल जाए कि जिसमत अच्छी रही तो दो question भी as it is आ सकते हैं क्योंकि awards एक बहुत ही trending मुद्ध होता है जो exams में पूछा जाता है ना सिर्फ MPPSC बलकि तमाम state level exams में इस particular वीडियो की इस particular topic का बहुत high relevance है और बहुत high benefit है कम investment of time में चले तो जितने भी बच्चे नए हमें बता दूँ कि अगर आप इस session की PDF चाहिए तो आप हमारे telegram group से जुड़के वो PDF एकसेस कर सकते हैं और उस telegram group का link भी description में दिया है इसके लावा हमारी app है English अधिकारी वहाँ पर भी तमाम English medium के courses MPPSC के pre और mains के available है जिसको आप access कर सकते हैं और कोई भी समस्या आने पर इस number पर contact कर सकते हैं चले तो बिना time waste की सीधे main बात करते हैं सबसे पहले लका मंगेश कर सम्मान दिया गया अच्छा अच्छे से सुनना है अगर हम बार बार यहां पर एक शब्द यूज़ कर रहे हैं 2019-2020 बिलकुल यह नहीं सोचना है कि सरी वही पुरानी वीडियो है कि नहीं भई यह बिलकुल recent वीडियो है यही latest awards जो मंद्रदेश सरकार ने दिये हैं तो सर क्या आप यह बोलना चाहरे हैं कि 2021-2022 के सम्मान नहीं दिये गए हाँ नहीं दिये गए हैं यही recent सम्मान दिये गए हैं इन फैक्ट यह जो हम लोग अभी लता मंगेश के सम्मान पड़ रहे हैं मैं आपको बताओं पिछले साल 24 नवंबर 2021 को यह सम्मान दिये गए हैं और उसके बाद अभी और कोई घोशन नहीं हुई तो यही recent है यही current है यही exam में आने की बहुत संभावना है तो बले 2020 लिका है तो ऐसा ही होता है पुराने साल के awards को घोशित किया जाता है कई कई बार तो बल्क में 3-4-4 साल के awards को घोशित किया जाता है 2016-17 के इसको दे रहे हैं 17-18 के इसको दे रहे हैं इसलिए परिशान नहीं हुना बिलकुल सही वीडियो है बिलकुल current में ही हम लोग पढ़ रहे हैं और 2022-23 के जितने exam सोंगे सब में ये वाला पूरा आपका fact काम का होगा तो पहली बात लता मंगेशकर सम्मान तो होश में रहना है लता मंगेशकर जी इन दौर में इनका जन्म हुआ ये अपने आप में question है और इनको 2001 में भारत रतन मिला था तो ये बस दो चीज़े लता मंगेशकर जी के लिए याद रखना है तो जन्म कहुआ इन दौर में 1929 में भले ये याद ना हो लेकिन इन दौर याद रखना और भारत रतन में 2001 मिला आगे बढ़ते हैं अब लता मंगेशकर सम्मान दिया गया है दो लोगों को तो एक 2020 के लिए दिया गया है आनंद मिलिंद की जोड़ी को ये हैं आनंद मिलिंद तो ये कौन हैं तो ये म्यूजिक कंपोजर हैं आनंद मिलिंद और इनकी जोड़ी को ऐसाद बोलते हैं साथ में आनंद और मिलिंद और ये हैं 2020 के विनर और 2019 के winner की बात करें तो शैलेंद्र सिंग, ये हैं शैलेंद्र सिंग, ये भी playback singer है, तो अगर मैं field की बात करूँ तो ध्यान से सुनना, तो field क्या है playback singing light music, तो लता मंगेश का reward दिया जाता है playback singing और light music में, शैलेंद्र सिंग के आपने गाने जरूर सुने होंगे, जैसे मैं पर्सनल फेवरेट, ए यार सुन, यारी तेरी मुझे जिन्दगी से भी प्यारी है, शैलेंद्र सिंग, तो इनके एक से बढ़कर एक ऐसे जबरदस्त गाने हैं, और इनको दिया गया है लता मंगेश का सम्मान 2019, और 2020 किसको दिया गया, आनंद मिलिंद, किस category में दिया जात दूसरे सम्मान पर आते हैं किशोर कुमार सम्मान, तो ये भी 24 अक्टूबर 2021 कोई बहुत सारे सम्मान अनौंस किये गए, और वहाँ पर किशोर कुमार सम्मान भी अनौंस किया गया, ये किसमें दिया जाता है, फिल्ड क्या है, तो किशोर कुमार सहाब, अगर आपको इनक स्क्रिप्ट के लिए और किसको दिया गया तो 2020 का दिया गया है अमिताब भट्टाचार जी को अमिताब भट्टाचार मैं आपको पता हूँ एक पिचर आयी थी बहुत समय पहले शायद आप छोटे मोटे थे उस समय या कुछ बच्चे तो अभी होंगे ही नी शायद उस समय देव डी तो होगे होश में नहीं होगे देव डी महा घटिया पिचर थी बिलकुल नहीं देख नवाज उद्दीन सिद्गी उस टाइम पर स्प्रगल कर रहे थे इनको कोई नहीं जानता था और इसी बहुत सारी पिच्चर है जिसमें नवाज उद्दीन सिद्गी ने ऐसे छोटे छोटे रोल किये हैं और तब फेमस नहीं थे तो यह वही गाना है इमोशनल अत्याचार जिसके लिरिक्स किसने लिखे हैं अमिताब भटाचारे और यह रात और रात फेमस होगे तामिताब भटाचारे इस गाने को लिखे और इन्हीं अमिताब भटाचारे को अभी क्या मिला है किशोर कुमार सम्मान 2020 साथ साथ देखें दूसरे व्यक्ति तो किशोर कुमार सम्म 2019 यह मिला है अशोक मिश्रा सاحब को अशोक मिश्रा सहाब के बारे में मैं आपको बता हूं कि यह भी डायलॉग्स लिखते हैं हना तो इनने भी जो चीजें लिखी हैं जो डायलॉग्स लिखी है जो स्क्रिपट लिखी हैं वो वेलकम टू सजजन पुरे एक बहुत पुरानी पिच्चर है श्रेयस तलपडे उसमें लीड थे और इसके अलावा वेल डन अबबा अगर आपने देखी हो गोमन इरानी सहाब की तो इन मूवीज में अशोक मिश्रा सहाब ने स्क्रिप्ट लिखी है तो ये दो मूवीज अच जिसमें 10 लाक रुपे दिये जाते हैं जो मद्यप्रदेश का हाइस्ट अवार्ड है 10 लाक वो अभी आएगा इसके अलावा कबीर सम्मान आज हम देखेंगे उसमें 3 लाक रुपे दिये जाते हैं हमारा यही प्रयास है आज की वीडियो में बिल्कुल रट जाईए हमको सा आज है तो महत्मा गांधी सम्मान 10 लाक रुपे कबीर सम्मान 3 लाक रुपे कुमार गांधर्व सम्मान 1.25 सुनना सर आप इनके ही क्यों पहले बता रहे हैं बाकी सब के 2-2 लाक हैं इसलिए मैं आपको बता रहा हूं तो हमने भी बोला लता मंगेशकर सम्मान 2 लाक और के बारे में डीटेलिंग करेंगे चलें आगे बढ़ते हैं अभी हम पूरा रिवाइस करने वालें बिल्कुल परिशान नहीं हूं नेक्स्ट सम्मान देखते हैं शरद जोशी सम्मान शरद जोशी जो खुद भी एक सटाइरिस्ट थे व्यंगकार थे और इनने खास तोर प डायलोग राइटिंग भी की है फिल्मों में भी जैसा कि दिल है कि मानता नहीं आमिर खान पूजा भट इसमें इन्होंने डायलोग भी लिखें विक्रम और बेताल अगर आपने सुना हूँ आप अपने पेरेंट से ग्रेंट पेरेंट से पूछेंगे न तो आपको बताए कि विक्रम और बेताल सीहासन बतीसी ये सब शो पहले आते थे तो वहां पर डायलोग राइटिंग भी की है किसने किये शरच जोशी जी ने और इसलिए शरच जोशी जी की परसनालिटी इनकी स्मृती में हम देखते हैं एक अवार्ड मंद्रपदेश सरकार ने इंस्टिट अब ही हम लोग सब याद करेंगे परिशान नहीं होना है और अवार्ड की राशी किती है तो यहां पर भी दो लाग है तो मैं आपको फिर बोलता हूं महात्मा गाली सम्मान दस लाग कबीर सम्मान टीन लाग और कुमार गांधर्व सम्मान 1.25 लाग इसके अलावा लता सम्मान किसमें दिया जाता था याद करो तो प्लेबैक सिंगिंग लाइट म्यूजिक याद है प्लेबैक सिंगिंग लाइट म्यूजिक अच्छा और अभी हमने बोला जो हमारा दूसरा सम्मान था किशोर कुमार सम्मान तो एक्टिंग फिर डारेक्शन या डारेक्टिंग इसके अलावा हम बोलें script writing, lyrics writing ठीक है और यहाँ पर शरत जोशी सम्मान तो letter writing, report writing, diary writing, essay writing तो इन सब में दिया जाता है शरत जोशी सम्मान चलें आते हैं next सम्मान को जल्दी से जिक्र करेंगे, revise करेंगे, short video रखेंगे ताकि retention भी बहतर हो जाए ऐसा नहीं कि लंबी लंबी च इस field में दिया जाता है उर्दू literature, बिल्कुल simple एकबाल सम्मान दिया जाता है उर्दू literature, prize money किती है दो लाग, टीन award है जिसमें अलग राशी है, वो हमने बात कर ली, चलो 2020 का दिया गया है प्रोफेसर अली एहमद फात्मी जी को, तो 2020 का किसको दिया गया है, अली एहमद और 2019 का दिया गया है, जाकिया मस हदी, तो जाकिया मस हदी को दिया गया है 2019 का, चलो, अब क्यूंकि हमने बहुत discuss कर लिये, हम लोग revise करते हैं, लता मंगेश कर सम्मान 2020, मैं इसलिए जान बूच के मैंने पिच्चल डाली हैं, ताकि बहुत भैतरीन तरीके से दिमाग में visual impact हो, क्योंकि जो visual चीज होती ही, वो जाद समय तक retain करते हैं हम लोग, तो हम देखते हैं, कि यहां पर आनंद मिलिंद जो सहाब है, इनको मिला है 2020 का सम्मान, और 2019 का किसको मिला है, लता मंगेश का सम्मान शैलिंदर सिंग, नेक्स्ट बात करें, तो किशोर कुमार सम्मान, अ अली एहमद फात्मी और जाकिया मसहदी, तो अली एहमद फात्मी, नेक्स्ट बात करें, तो मसहदी सहब को मिला है, नेक्स्ट चलें आते हैं कबीर सम्मान, पहले ही मैंने बता दिया, तीन लाख रुपए इसमें इनामी राशी है, अभी तक हमने जो आवर्ड्स देखिए उसमें दो लाख थी, कबीर सम्मान में कितनी राशी है, तीन लाख, इंडियन पोईटरी में दिया जाता है, क्योंकि कबीर आपको मालुम है, कि दो हे, इनके बहुत पहमस, तो ये कबीर तो थे एक प्रकार से, तो भाई हम बोल रहे हैं कि जो कबीर सम्मान है, इंडियन प आज राम, तो बिल्कुल होश में रहना, सबसे पहले बात करें, मनोज श्रिवास्तफ कौन से सम्मान पढ़ रहे हैं, कबीर सम्मान, पोईटरी, तो अब यहां से सुनना, ये हैं आपके रिटायर आईएस ओफिसर, तो रिटायर आईएस ओफिसर ने एक समय ने भी आप ज और ये हैं कबीर सम्मान मिला है, क्यूं। क्यूंकि ये मनोज श्रिवास्तफ सहाब को और 2019 का किसको दिया गया है, बिनए राजा राम, बिलकुल कन्फियूज नहीं होना, हम लोग तेजी से चल रहे हैं, लेकिन रिवाइस करते जाएंगे, इक्बाल सम्मान 2020 तो अली एहमत फात्मी यह हैं अली एहमत फात्मी और 2019 का जाकिया मसहदी और यहाँ पर आएंगे मनुष श्रिवास्तप और बिने राजाराम चले नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट देखो नाना जी देशमुख सम्मान मैं आपको बता दूँ नाना जी देशमुख तो नाना जी देशमुक असल में एक politician और एक social worker हना तो ये politician की life में इनकी बताओं तो ये भारतिये जन संग से जुड़े थे भारतिये जन संग एक political party थी जो की शामा प्रसाद मुखर जी ने शुरू की थी आगे इसी भारतिये जन संग के कई लोग भारती जनता party यानी बीजेपी फाउंड करेंगे और उनमें से कटल बिहारी बाश्पी साब भी होंगे तो होश में रहना भारतिये जन संग से ही कई लोग निकल के बीजेपी का foundation रखेंगे और इसलिए यही कारण है कि जब बीजेपी पावर में आती है तो बीजेपी बड़ा समान देती है नाना जी देशमुग जी को और इसलिए इनको 2019 में भारत रत में भी दिया जाता है हाला कि नाना जी देशमुक जी की तब तक देथ हो गई थी 2010 में इनकी देथ हो गई थी लेकिन posthumously यानि मरनों प्रांथ मरने के बाद इनको दिया गया भारत रतने 2019 में दिया गया है कि इनको नाना जी देशमुक जी अपने आप में कोशन है मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये social worker भी थे और इन्होंने बहुत सारा काम किया education और health field में और इसलिए इनकी ही स्मृत्ती में मध्यप्रदेश सरकार ने एक award institute किया है नाना जी देशमुक अवर्ड कौन सा वर्ड नाना जी देशमुक अवर्ड और हम देखते हैं इसमें भी प्राइज मनी दो लागे इसके field देखो health education जिसमें इन्होंने भी कई बहुत सारा काम किया spirituality culture social work तो ये है field नाना जी देशमुक सम्मान की बात हो रही है अचा कप और किसको दिया गया तो वो भी हम लोग देख लेते हैं मैं ये भी बता दूँ आगे बढ़ने से पहले नाना जी देशमुक वेटरनरी साइंस युनिवर्सिटी भी मौजूद है जबलपूर में तो नाना जी देशमुक वेटरनरी साइंस उनिवर्सिटी जबलपुर में मौझूद है बिलकुल होश में रहना है अब ये सम्मान दिया किसको गया तो 2020 का सम्मान दिया गया है गौमुकी सेवा धाम कोर्बा तो कोर्बा के एक संस्थान को जो सोशल वर्क के लिए फेमस है उसको दिया गया है कोर्बा 36 गड़ में है क्या है संस्थान का नाम तो गौमुकी सेवा धाम हम लोग फिर से सब रिवाइस करने वाले हैं बस एक बार ही करने खतम तो नाना जी देशमुक सम्मान 2019 का किसको दिया गया नर्मदा संस्थान खरगौन तो बिलकुल होश में रहना है बिलकुल जिन्दा रहना है बिलकुल अलर्ट रहना है चोटी सी वीडियो है जल्दी खतम कर देंगे तो हमने क्या बोला हमने बोला कि नाना जी देशमुक सम लता मंगेशकर सम्मान 2020 का आनंद मिलिंद अब तुम लोगो भी लग रहा होगा कि यारे सर जरूरत नहीं अब रिवीजन की पता है क्यूं क्यूंकि बार बार आपने पढ़ लिया तो अब परफेक्ट हो गए तो हमने ये चीज बचपन से आप लोग सुन रहे होगे कि आप जितना जादा पढ़ोगे उतना जादा भैतरी की और बढ़ोगे बार बार रिवाइस करो MPPSC बहुत सरल एक्जाम है चलो तो आते हैं हम लोग तो हमने बोला लता मंगेशकर सम्मान 2020 आनंद मिलिंद और 2019 का शैलेंद रिवीजन का खेल है अब आपको वही चीज जो कुमार सम्मान बता तो किशोरकुमार सम्मान 2020 का अमिताब भटाचार और 2019 का अशोक MSH صاحب next शरड जोशी सम्मान बताएंगे तो शरड जोशी सम्मान में हम देखते हैं की विजयमनोहरतिवारी और कैलाश मंड लेकर next है कबीर सम्मान अली ऐहमत फात्मी और जाकिया मसहदी नेक्स्ट बताएंगे कबीर सम्मान तो मनोज श्रिवास्तव रिटाइड आईएस आफिसर और बिने राजाराम तो ये भी हमने कर लिया अच्छा कंफ्यूजन कहां पर होगा बच्चों को कबीर सम्मान में मनोज श्रिवास्तव रहें कबीर पोईट्री तो आईएस लोग भी पोईट होते हैं ऐसे याद रखना है और इस प्रकार मनोज श्रिवास्तव को कबीर सम्मान जब की विजय मनो हरतिवारी को शरज जोशी सम्मान चलें ये भी हमने देख लिया नानादी देशमुक्ष सम्मान हमने देखा 2020 का गौमों की सेवा धाम और 2019 का नर्मदा संस्थान खरगौन इनको भी 2 लाक रुपे सम्मान के रुप में दिये जाते हैं नेक्स्ट देखो सम्मान है मैथली शरण गुप्त सम्मान सबसे पहला confusion में दूर कर दूँ मैथली शरण गुप्त मेल है हना तो आप लोग नाम से confused मत होना हना तो ये female नी मेल है भाई नाम से नहीं दिक्कत होनी चाहिए पहली बात दूसरी बात ये खड़ी बोली के राइटर थे अगर आपको मालूम हो ये वो दौर था अब तमाम लोग लिख रहे थे ब्रज भाशा में लेकिन इनने लिखा खड़ी बोली में खड़ी बोली में इनकी बहुत मत्वपूर पुस्तक है भारत भारती मैं आपको ये भी बता दूँ खड़ी बोली में असल में बहुत लोगों को शब्द मिसिंग होते हैं जैसे हम बोलेंगे आप बैठ जाईए तो यहाँ पर खड़ी बोली में बोला जाता है तू बैठ जा तो वहाँ पर आप नहीं है तू ज़्यादा सम्मान देना होगा खड़ी बोली में तो तुम बोल देंगे आट मैक्स तो घर पे भी कि पापा ममी से भी ऐसी बात करी जाती ही खड़ी बोली वाले शेत्रों में कि तू आजा तू बैठ जा तो ऐसा नहीं डिसरिस्पेक्ट है वहाँ पर शब्द ही ही है वहाँ पर है यही नहीं आप तो क्या कर सकते हो बोली में नहीं है आप तो ये है खड़ी भोली एक अच्छा एक्जामपल में देता हूँ चकदे अंडिया अगर आपने मूवी देखी हो तो उसमें एक आतीना प्लेयर कोमल चोटाला तो जो कोमल चोटाला है वो असल में खड़ी बोली कर इस पिचर में इस्तमाल करती है अगर नहीं देखी पिचर तो भई यह देख के आना पड़ेगा अपनी क्लास में बॉली वुट की पूरी पिचरें रटी हुई होनी चाहिए तो कोमल चोटाला चगदे इंडिय को दिया गया मैथली शरण गुप्त सम्मान 2020 और 2019 का दिया गया है शिफ कुमार तिवारी जी को दो लाक इसमें भी देते हैं हिंदी लिटरेचर के लिए दिया जाता है याद करो उर्दू लिटरेचर के लिए कौन सा सम्मान हमने पढ़ा इकबाल सम्मान इंडियन पोईट कुमार गांधर्व सम्मान पहली मैंने बोल दिया कि आज की जो हमारी वीडियो है उसमें दो दो लाक रुपे मिलते हैं लेकिन महत्मा गांधी सम्मान जो आगया आएगा उसमें 10 लाक कबीर सम्मान में 3 लाक और कुमार गांधर्व सम्मान में 1.25 लाक यानि कुस दिर पहल कि एक लाग 25,000 का सम्मान है भाया एक लाग रहने देते यह देट कर देते दो कर देते 1.25 और कर देते ऐसा 1.253 इतना रुपई देंगे बिलकुल पैसे हाथ में रही क्या है इनका खुद का स्टाइल अफ सिंगिंग था इसलिए इनको कबीर बोलते थे क्योंकि कबीर का भी ऐसे ही था ना कबीर कबीर भी तो बिलकुल दुनियादारी से अलग बाते करते थे जो रिचुल्स चल रहे हैं उसमें विश्वास नहीं रगते थे वो सब उनको ढूंग लग कबीर जी की थी और कबीर जी भी बिलकुल दुनियादारी से अलग बाते करते थे वैसे ही कुमार गांधर्व भी दुनियादारी से अलग स्टाइल अफ सिंगिंग थी इसलिए इनको कबीर बोलते हैं म्यूजिक वर्ड का और इनका एक समारो देवास में आयुजित होता है अगर आपको मालूम हो और हम संवान पर आते हैं तो कुमार गांधर्व संवान दिया गया है 2020 का सुचिसमिता और देबो प्रिया चैटर जी को तो सुचिसमिता देबो प्रिया असल में ये दो बहने हैं जो की flute बजाती है और इसलिए इनको flute sisters के नाम से भी जाना जाता है बिलकुल दिमाग में रखना है सुचिसमिता शुशमिता नहीं है गलत नहीं लिखा है मैंने सही लिखा है सुचिसमिता देवो प्रिया चैटर जी बेंगॉली है flute बजाती है और इनको दिया गया है कुमार गंधर्व सम्मान 2020 2019 का दिया गया है मीता पंडित जी को तो 1.25 लैक दिये जाते हैं क्लासिकल म्यूजिक फिल्ड है फिल्ड क्या है क्लासिकल म्यूजिक फिल्ड है सब रिवाइस करेंगे थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं चलो आज पंडित सम्मान 2020 और तानसेंि संवान 2020 दिया गया है सतीश व्यास जी संतूर वादक है सितार भी बजाते हैं लेकिन संतूर के लिए जादा प्रसिद है क्या नाम है सतीश व्यास है और मैं आपको बता दूँ जब शिवा centr test को've सम्मान दे रहे थे उस्य ससे में यह स्टेज से घोश्रा तब यह भी करते है कि अभी तक तो दो लाक रूपे दीये जाते हैं ऐससे सम्मान में लेकिन अब से हम इस राशी को बढ़ा कि पौट है बता स्टेज भी घोश्रा कर 1380 नंके या कर रहा है इनके बार दे लूँगा मैं अभी किसी और को दे ना सतीश व्यास पांच लाक रुपे मिलते अगर अगली बार मिलते तो लेकिन इनको अभी मिल गए तो दो लाक रुपे मिलेंगे अच्छा 2019 का दिया गया है विद्यादर व्यास जी को तो सुनना तांसेन सम्मान 2020 का सतीश व्यास और तांसेन सम्मान 2019 यहाँ पे गलती हो गई है मैं इसको सही कर दूँगा 2019 तो जो PDF आपको मिलेगी उसमें हम सही कर देंगे तांसेन सम्मान 2019 किसको दिया गया है विद्यादर व्यास जी को दिया गया है अच्छा दो लाक रुपे मिलते हैं क्लासिकल म्यूजिक से संबंद थे थोड़ी देर पहले भी हमने कुमार गांधर्व सम्मान में जो फिल्ट देखा वो भी ग्लासिकल म्यूजिक था और अब हम लोग बोल रहे हैं तांसेन सम्मान में जो फिल्ड हो ख्लासिकल म्यूजिक है चलो आगे बढ़ते हैं फिर थोड़ी दीर में रिवाइस महात्मा गांदी सम्मान मध्यप्रदेश का भारत रतन आप इसको कह दो क्योंकि इंडिया के लेवल पर हाइस्ट आउनर भारत रतन होता है और मध्यप्रदेश के लेवल पर हाइस्ट आउनर महात्मा गांदी आवर्ड होता है महराश्टर की संस्था और महात्मा गांधी संमान मिला अच्छा आप बच्चों के मन में कोशन आ रहोगा सर फील्ड तो बताओ तो फील्ड तो वैसे आप समझी गए होगे कि सोशल वर्क इन्वाल्ड है तो सोशल वर्क इसमें ऑब्यस्टी बात है एक फील्ड है तो सोशल अप्लिफ्टमेंट और गांधियन फिलोसफी तो सोशल अप्लिफ्टमेंट और गांधियन फिलोसफी के लिए दिया जाता है ये संमान कौन सा संमान तो महत्मा गांधी संमान और किसको 2020 का दिया गया तो भटके विमुक्त संस्था अच्छा 2019 का किसको दिया गया तो गायतुरी परिवार गायतुरी परिवार को 2019 का दिया गया है सम्मान महात्मा गांधी सम्मान गायतुरी परिवार 2019-2020 का बताओ तो भटकी विमुक्त संस्था चलो आगे आते हैं 10 लाग मिलते हैं biggest award of मद्द प्रदेश है इससे पहले हम लोग आगे बढ़े एक बार जल्दी से revise करेंगे और उसके बाद हम लोग बस कुछ सम्मान बचे हैं जो recently दिये गए थे उसको wind up कर देंगे एक बार revise कर लिया है इस लेवस खतम करके revision तीन बार कर लिया है वो है यहाँ पर असली युद्धा वो है यहाँ पर असली हिलाडी और जो जो लास्ट महीना होता है एक्जाम से पहले वो सबसे मत्वपूर होता है क्योंकि यही चीज़ें आपके साथ एक्जाम में जाती हैं तो अगर आपने पूरे साल बर मेहनत की और लास्ट महीने में मकारी कर दी रिलैक्स हो गए तो बहुत मुश्किल हो जाएगा और आपने पूरे साल मकारी की लेकिन लास्ट महीने में देड़ महीने में आपने बहुत सारा अच्छे महनत से पढ़ लिया तो यकीन मानिए चांसे बढ नेक्स्ट बात करते हैं किशोर कुमार सम्मान की बात करें तो 2020 का मिताब बटा चारया और 2019 का अशोक मिश्रा दो लाख रुपे दिये जाते हैं एक्टिंग, फिल्म, डारिक्टिंग, लिरिक्स और स्क्रिप्ट राइटिंग ये वही चीजों में दिये जाते हैं जिसमें लिएटर राइटिंग, इक्बात करते हैं एक्बाल सम्मान अली एमद फात्मी और जाकिया मसहदी, तो 2020 का अली एमद फात्मी, 2019 का जाकिया मसहदी, नेक्स्ट बात करो, कभीर सम्मान मनोज शिवास्तफ साहब रिटाइड आईये हैं तो इनको कभीर सम्मान तो पOETRY के ल खाली चीज हमको मिलती है, social work मिलता है और महात्मा गांधी सम्मान ना जी देश्मुख में में पील्ड कुछ मिलते हुए हैं, वहाँ पर महात्मा गांधी सम्मान में social upliftment था और नाना जी देश्मुख सहाब में social work है इसके इलावा और कौन से फिल्ड है नाना जी देशमुक साहब के सम्मान में तो हम देखते हैं एजुकेशन हेल्थ स्पिरिच्वालिटी अच्छा अब सम्मान 2020 का दिया गया गौमुकी सेवा धाम और 2019 का दिया गया नर्मदा संस्थान नाना जी देशमुक सम्मान की बात हो यह मैथली शरण गुप्त की बात करें तो 2020 का सचिदा नंद जोशी जी को दिया गया और 2019 का दिया गया शिफ कुमार तिवारी नेक्स्ट कुमार गांधर्व सम्मान की बात करें जो विद्यादर व्याज जी को मिला है नेक्स्ट बात करते है नैश्टाल महात्मा गांदी सम्मान 2020 भटके विमुक्त संस्तान और 2019 का किसको दिया गया है तो गाहितरी परिवार को दिया गया है दस लाख रुपे देते हैं बस चलो खतम कर रहे हैं थोड़ी देर में जिन्दा रहना है तुलसी सम्मान 2020 तुलसी सम्मान 2020 किसको दिया गया ये दिया गया एक ट्राइबल आर्टिस्ट है तिलक राम पेंदराम असल में तुलसी सम्मान के अगर आप फिल्ड देखोगे इसका ये कर्स्पॉंडिंग सम्मान है जो केवल महिलाओं को दिया जाता है जिसका नाम है देवी अहिल्या भाई सम्मान तो होश में रहना तुलसी सम्मान और देवी अहिल्या भाई सम्मान के फिल्ड सेम है बस तुलसी सम्मान मेल्स को दिया जाता है और देवी अहिलिया भाई सम्मान फीमेल्स को दिया जाता है तुलसी सम्मान तुलसी दाज जी की स्मृति में स्थापित किया है और देवी अहिलिया भाई सम्मान और विसी बात है अहिलिया भाई होलकर जी की स्मृति में स्थापित किया है ये मेल्स को मिलता है इसमें भी दो लाक रुपे मिलते हैं और तुलसी सम्मान 2020 दिया गया है तिलक राम पेंदराम को जो ट्राइबल आटिस्ट है और तुलसी सम्मान 2019 दिया गया है भारती बंदू को भारती बंदू कबीर गायक है कबीर जी के जो दोहे होते हैं और भी जो folk art और traditional art में females को सम्मान दिया जाता है 200005,000 ca dijaya government मालनी अवस्ति को तो यह हैu मालनी अवस्ति folk artist है क्यूंकि który folk artist में भी can myself और यह भोचपूरी गाने भूंदेल खंडी गाने अवदी गाने गाती है अनकल्ड इवस्ति को बिल्कुल नहीं Oxford को लैसा आँए आउंटी का गाना देख रहे हैं आप अंकल का रियक्शन बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आपका रियक्शन होता है जब मम्मी पूरे दिन बर बोलती है कि आज पनीर बना पनीर बना और जब तुम वो प्लेट अटाते हो तो तब तुम्हें मिलता है लौकी करेला अंकल का वही रि ये मंडला आटिस्ट है मंडला में एक आटिस्ट है शान्ती बाई मारावी तो बिल्कुल होश में रहना है 2020 का मालिमी अवस्ती और 2019 का शान्ती बाई मारावी कौन सा अवर्ड तो ये देवी अहिलिया बाई सम्मान मिला है ठीक है दो लाक रुपेस में मिलते हैं चलें पाफी लोगों को मिलता है क्योंकि category भी जादा है, तो कालिदास सम्मान सबसे पहले classical music में दिया जाता है, classical dance में, sculptural art में, theater में, ये महत्वपूर्ण categories हैं, इसके अलावा भी categories हैं, लेकिन ये महत्वपूर्ण वाली यही है, तो होश में रहना, कालिदास सम्मान मिलता है classical music, classical dance, sculptural art, theater, अब classical dance में किसको मिला है, तो ये classical music में किसको मिला है, तो 2020 का मिला है classical music में, भजन सुपोरी, ये है भजन सुपोरी, भजन सुपारी नहीं, भजन सुपोरी, सर इनका नाम है भजन, हाँ, तो सर इनसे लोग कैसे बोलते होंगे भजन गाने को, इनसे ऐसे बोलते हो भजन जी भजन डालो तो भजन सुपोरी क्लासिकल म्यूजिक 2020 का कालिदा सम्मान क्लासिकल म्यूजिक में और 2019 का मिला है अब है नारायन मलिक तो थोड़ा सा यह आपके लिए टफ होने वाला है लेकिन डिप्टी कलेक्टर बनना अगर आसान काम होता तो दुनिया में आज हर कोई दूसरा विक्टी कलेक्टर होता निश्चित रूप से याद करना हर किसी के बस की बात नहीं इसलिए बहुत कमी लोग इस एक्जाम को क्लियर कर पाते हैं और अगर आप में बस यह जजबा है कि मुझे डीसी बनना इस एक लाइफ को अपनी सार्थक करना है और वहां तक पहुंचना है वहां मतलब उपर नहीं वहां मतलब एक अच्छा जीवन एक ऐसा जीवन जहां पर आप हजारों लाखों लोगों को influence कर सकते हो उनका भला कर सकते हो अफेक्ट कर सकते हो तो निश्चित रूप से आपको यी चीज़े याद करनी पड़ेंगी तफ सही ले कि बात करते हैं तो कालिदा सम्वन क्लासिकल डान्स में किसको दिया गया शांता धननजयन की छांता धननजयन और 2019 का सूनेना घजारी लाल there में रहना सबसे पहले हमने बूला म्यूजिक भजन सोपोरी अभे नारायन मलिक 2019 फिर हमने बूला डान्स क्लासिकल डान्स में शांता धननजयन और सुनैना हजारी लाल नेक्स्ट बात करो कालिदा सम्मान स्कल्प्चरल आर्ट में भी दिया जाता है धुरूव मिस्ट्रियों क्या बताओं यह है धुरूव मिस्ट्री और यह है इनकी स्कल्प्चरल आर्ट यह देखो क्या तो सोच है मैं आपको बता दू धुरूव मिस्ट्री कोई आम व्यक्ति नहीं है ब्रिटेन में तो कितनी ऐसी पब्लिक जगा है जहां पर इनकी मूर्तियां स्थापित हैं यह दूव मिस्ट्री ने बनाया है बताओ तो दूव मिस्ट्री जो इंडिया में जिनका जन्म हुआ ब्रिटेन में इनको बहुत सम्मान से इनका नाम लिया जाता है वहां के बहुत बड़े मूर्तिकार है बहुत बड़ी स्कल्प्चरल आर्ट के लिए फेमस है भाई इनके प फेमस आते हैं और 2019 का मिला है परम जीट सिंग को कालिदा सम्मान 2019 मिला है चलो तो हमने किया पड़ा क्लासिकल म्यूजिक के लिए भजन सो पोरी और 19 के लिए अभए नारायन मलिक 2019 चलो उदितनायन के बेटे याद है न तुमको उदितनायन लोग सिंगन लोगी तो नाराय जयन सुनेना हजारीलाल कालिदा सम्मान के लिए धुरूव मिस्तरी परमजीत सिंग अब थियेटर पे आ जाओ थियेटर में एक नाम है वमन केंद्रे और एक नाम है अनिल रस्तोगी इनको आपने कई बार मुवीज में टीवी सीजल्स में देखा होगा कई बार मिनिस्टर ब अमरिश पूरी टाइप शकल है अब अमरिश पूरी टाइप शकल है तो आपको नेगेटिव रोल भी मिलता है अधिकतर बार हाँ ना चलो तो हम देखते हैं कालिदा सम्मान थियेटर तो इसलिए मैंने शब्द यूज किया ओव्यस चलो तो वमन केंद्रे 2020 और अनिल रस्त तो आपकान और कालिदास सम्मान दोनों में इनामी राशी दो लाग से पांच लाग की जा रही है ठीक है नेक्स टाइम सबी तो दो लाग की थी अब जिनकों मिलेगा पांच मिलेगा और हमने देखा इजम से फिल्ड में मिलता है तो क्लास eig एकल म्यूजिक जऑकल डान्स इसमें भी दोनों में हमने देख लिया, थीटर में भी हमने देख लिया, जैसे अनिल रस्तोगी साव को देख लिया, ومن केंदर साप को देख लिया, Visual Arts, Visual Arts के अंदर Paintings Sculpture, तो अंदर इसके अंदर भी categories होती है, तो painting sculpture के लिए जैसे दिया जाता है, यह कुछ उधारन है, visual arts के अंदर और भी है, तो यहाँ पर हम जैसे sculpture के लिए हमने देख रहा है, धुरूव mystery, तो आपको इतना परिशान नहीं होना है, आपको बस दिमाग में रखना है, कालिदा सम्मन, classical music, classical dance, theater और visual arts, visual arts के अंदर कई स सारी चीज़ें आ जाती है, लेकिन आप बस visual arts दिमाग में रखेंगे, चलो भाई, अब हम लोग पूरा A to Z revise करते हैं, बिल्कुल पक्का revise करते हैं, चले, revision करने से पहले मैं आपको यह भी बता दूँ, कि हमारी app पर currently, MPPSC, English Medium के pre-plus means का, MP quality, MP economy, MP unit 1, Indian quality वगएरा courses available हैं, और वहाँ पर आप app download कर सकते हैं, और app download करके आप access कर सकते हैं, और हमारा daily weekly monthly current affairs series भी चलती है, उसको भी आप access कर सकते हैं, कोई समस्या आने पर इस number से contact कर सकते हैं, चले, तो हम लोग एक बार revision कर लेते हैं, revision में सबसे पहले आज हमने बात की लता मंगेश कर सम्मान, लता मंग चार को 2020 का, और 2019 का मिला अशुक मिश्रा साब को 2,00,000 रुपे दिये जाते हैं, किशोर कुमार सम्मान की field की बात करें, किस field में दिया जाता है, तो acting हो गई, फिर direction हो गया, यानि director उसके अलावा script, writing, lyrics, writing इन चारों में, ठीक है, next हमने देखा, next क्या था, तो next हमने शरच जोशी सम्मान, शरच जोशी सम्मान, विजय मनुहर तिवारी 2020 और कैलाश मंडेकर 2019, कौन सा सम्मान है, शरच जोशी सम्मान है, दो लाख रुपे दी जाते हैं, field बताओ, essay writing, report writing, letter writing, diary writing, diary फिक के मारना, diary writing, चलो next आजओ, इकबाल सम्मान, इकबाल सम्मान दिया जाता है, अर्दू literature के field में, 2020 का फात्मी साहब को दिया गया है, और 2019 का, यहां पर भी गलती है, तो इकबाल सम्मान को मैं सही कर दूँगा, परिशान नहीं होना, इकबाल सम्मान 2019 दिया गया है, जाकिया मसहदी साहब को, तो जहां पर भी जो ऊपर वाला दिखे ना, आपको 2020 है, औ ने बोल दिया, उसके लिए परिशान नहीं होना है, नैशनल कभीर सम्मान, नैशनल कभीर सम्मान की बात करें, तो 2020 का मनोच शिवास्तव साहब को दिया गया है, और 2019 का दिया गया है, बिने राजाराम को, मनोच शिवास्तव साहब रिटाइड I.S है, तीन लाख रुपे क आज की वीडियो में सम्में 2-2 लाख है, नेक्स्ट आजाओ, नाना जी देशमुक सम्मान, तो नाना जी देशमुक एक पॉलिटीशियन, सोशल वर्कर, और हम देखते हैं, एजुकेशन, हेल्थ, स्पिरिचुवालिटी, सोशल वर्क में ये दिया जाता है, और इसमें 2020 का वर्क किसको दिया गया, तो गौम की सेवा धाम और 2019 का नर्मदा संस्थान, नेक्स्ट मैथली शरण गुप्त सम्मान किसको दिया गया, तो सचिदा नंद जोशी साब को 2020 का, और 2019 का शिफ कुमार तिवारी जी का, तो हिंदी लिटरेचर में दिया जाता है, एकबाल सम्मान उर्दू लिटरेचर मेथली शरण गुप्त सम्मान हिंदी लिटरेचर, चली तो हम लोग आगे आते हैं, आगे की बात करते हैं, कुमार गांधर्व सम्मान 2020 दिया गया, सुचिश्मिता, तो सुचिश्मिता और देगोपरिया बहने हैं, चैटर जी इनका सरनेम हैं, और ब जी को, और हम लोग यहां पे इसको सही भी करी लेते हैं, लगे हाथ, तो लगे हाथ लो हमने भाई सही भी कर दिया इसको, तो ये हो गया आपका नौ, तो चलुआओ, तो तानसेन सम्मान 2020 सतीश व्यास और 2019 विध्यादर व्यास, दो लाक रुपे मिलते हैं, पांच लाक भ वादी वादी विचारों और उसमें काम के लिए साथ सा सोशल अप्लिफमेंट के लिए सम्मान दिया जाता है, तुलसी सम्मान की बात करें, तो तिलक राम पेंदराम जो ट्राइबल आर्टिस्ट हैं, इनको मिला 2020 का, और 2019 का मिला है भारती बंधु जी को, दो लाक रुप इसको भी हम लगे हाथ सही करी लेते हैं, तो 2019 का यह आपका सम्मान हो गया, 2019 का यह जो सम्मान ने दिया गया है, शान्ती बाई मारावी जी को, चलो भाई, तो यह भी हमने अपनी वीडियो में सही कर लिया, कोई दिकत वाली बात नहीं, तो ट्राइबल लाट फो का तो जो क्लासिकल म्यूजिक है, उसमें भजन सोपोरी जी को 2020 और अभे नारायन मलिक को 2019, क्लासिकल डांस में शानता धनन जयन और सुनैना हजारीलाल, फिर स्कल्प्टरल आर्ट में धुरूव मिस्त्रिय परमजीत सिंग, और थियेटर में हमने बुला वमन केंद्र अनिल कालिदास सम्मान में 2,00,00,00 रुपे दिये जाते हैं, तो हमने देखी लिए भविश्य में 5,00,00 रुपे दिये जाएंगे, यहां पर हमने पूरी बात खतम कर दी है, पूरी बात हमने यहां पर खतम कर दी है, अना जो भी रिसेंट अवर्ट दिये गए, मुझे उमीद है आप कोई वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर आप कोई वीडियो ये क्वालिटी ये कॉंटेंट अच्छा लगा तो आप इसको जरूर उन तमाम जगहों पर शेयर कीजिए, जहां पर आपको लगता है कि आन्ने लोगों तक भी ये वीडियो पहुशनी चाहिए, इसी के साथ हम लोग वीडियो को खतम करते हैं, आप कॉमेंट बॉक्स में ये भी बता सकते हैं आपको कैसी लगी वीडियो, आप सभी पच्छे जा सकते हैं, ओके बाई-बाई-बाई, थैंक यू टाटा, सी यू अगेन